हेलो एवरीवन, मैं Ankit Singh path IAS academy में आप सभी का स्वागत करता हूं। हम लोग आज कॉम्पिटिटिव मैथमेटिक्स से संबंधित एक सबसे बेसिक और सबसे ज़रूरी, सबसे महत्वपूर्ण विषय चैप्टर टॉपिक पर डिस्कशन करने वाले हैं, जिसका नाम आपको दिख रहा है, जिसका नाम है विभाज्यता। जैसा कि ये चैप्टर है, क्योंकि हम जब maths पढ़ने आते हैं, कॉम्पिटिटिव मैथमेटिक्स पढ़ने आते हैं, तो उसमें सबसे अधिक समस्या आती है संख्या, कौन सी संख्या किससे कटेगी, किसका किससे डिवाइड करेंगे तो शेषफल क्या आएगा, भागफल क्या आएगा, बहुत ज़्यादा समस्या है। गुना करना, जल्दी जल्दी फास्ट गुना करना, स्क्वायर निकालना, ये सब सेकेंडरी है। सबसे पहले हमें विभाज्यता सीखनी चाहिए। तो मैं विभाज्यता का बेसिक सिखाने जा रहा हूँ। बेसिक के साथ साथ कैसे क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में वो भी सिखाने जा रहा हूँ। और पूरा एक बड़ा सा चैप्टर है, यानी number system, thirty percent number system तो आपका इसी वीडियो से कंप्लीट होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विभाज्यता में क्या क्या है, सबसे पहले एक प्रश्न देखते हैं कि एक प्रश्न जब मिलता है किसी छात्र को तो वो छात्र कैसे अटेम्प्ट करता है, इसी से हम सीख पाएंगे। इसके बाद मैं कॉन्सेप्ट सिखाने चाहूँगा। जैसे कि आपको ये प्रश्न स्क्रीन पर दिख रहा है, इसका उत्तर आप पहले कीजिए, पहले वीडियो को स्टॉप कीजिए और इसका उत्तर कीजिए। फिर मैं आपकी तरह कर रहा हूं कि एक नया न्यू स्टूडेंट कैसे इसको सॉल्व करता है। आठ से इतना को विभाजित बनाने के लिए p का मान क्या होना चाहिए, यानी p को हम यहाँ रखेंगे और विभाजित बनाने के लिए, यानी विभाज्यता का मतलब ही क्या होता है, तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ क्लास कि विभाज्यता का मतलब ये है कि अगर मैं पंद्रह से किसी संख्या पचहत्तर को भाग दूं तो क्या होगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, तो ये क्या हो गया, इसमें से घटा तो शून्य। यानी यदि हम किसी संख्या को किसी दूसरे संख्या से भाग दें, यानी कोई संख्या पचहत्तर है, इसको पंद्रह से भाग दें तो शेषफल शून्य आना चाहिए। ये सभी बच्चे जानते हैं, जो नहीं जानते वो सीख लें। शेषफल शून्य अगर मिले तो वो संख्या विभाजित मानी जाएगी। लेकिन अब इसका दूसरा मेथड भी है कि एक स्टूडेंट को बोला गया कि आठ से अड़सठ को भाग दो, तो वो एट एट या सिक्सटी फोर तक तो कैंसिल कर दिया, बचा चार। अब बोला कि सर यहाँ दशमलव दे के यहाँ जीरो रख लेंगे और आठ पंजे चालीस, और यहाँ से भी तो शेषफल शून्य आ गया। इसका मतलब सर ये होना चाहिए कि ये अड़सठ आठ से पूरी तरह से विभाजित होना चाहिए, क्योंकि यहाँ भी शेषफल शून्य है। लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पर ये संख्या आठ अड़सठ को विभाजित नहीं करेगी और यहाँ पर ये पंद्रह पचहत्तर को विभाजित करेगी। क्यों करेगी? दोनों में शेषफल शून्य है, लेकिन इसका भागफल देखिए पूर्ण संख्या है।
और इसका भागफल दशमलव में है, वो पूर्ण संख्या नहीं है। तो विभाज्यता का डेफिनेशन होता है कि जब किसी संख्या को किसी दूसरे संख्या से भाग दें तो शेषफल, सॉरी भागफल एक पूर्ण संख्या हो और शेषफल जीरो हो, तब विभाजित माना जाता है। तो ये हुआ पहला कॉन्सेप्ट। तो आइए इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन को हल करते हैं। आठ से हम भाग दे रहे हैं किसको, तीन नौ छः दो पाँच आठ और पी, यानी पी का कोई वैल्यू होगा तो विभाज्य बनाना है, यानी यहाँ होल नंबर चाहिए और यहाँ पर क्या चाहिए, जीरो। तो भाग देते हैं हम, आठ पंजे चालीस नहीं जाएगा, आठ छः के बत्तीस तक जाएगा, बचा कितना सात छः, फिर एट नाइन से नौ आठ बहत्तर, बचा चार और ये दो, आठ पंजे चालीस, बचा दो और ये पाँच, आठ तिया चौबीस, बचा एक, फिर आठ, आठ दुना सोलह, बचा दो। अब बात आती है किसकी, P की। अब तो यहां सीधे P drop होगा ना, तो P का मान लिखना पड़ेगा कि हम कौन सा मान लिखें P की जगह कि आठ से कट जाए और दो से ऊपर यानी बीस से ऊपर टेबल आए, तो आठ तिया चौबीस, तीन बार करेंगे तो चौबीस आएगा, दो पहले से है यानी चार रख देंगे तो काम हो जाएगा। आगे पढ़ के देखते हैं, आठ तिया चौबीस, आठ चौके बत्तीस, चार बार करेंगे तो बत्तीस, तो पहले से दो है, आगे रखना अलाउ नहीं है, पीछे रखना अलाउ है, यानी इस दो को फुलफिल नहीं कर पाएगा। तो एक ही संख्या बचती है चार, कि P की जगह अगर चार रख देंगे तो आठ तिया चौबीस कट के ये शून्य शेषफल दे देगा, तो शेषफल हो गया शून्य और भागफल हो गया एक पूर्ण संख्या। इसका सीधा सा मतलब है कि P का मान चार करने पर हमारा काम हो जाएगा। ये प्योर ट्रेडिशनल है, लेकिन इस मेथड से हम एग्जाम में क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमारा काफी टाइम जाने वाला है, और जरूरी नहीं कि सिर्फ आठ से हो, और भी कई संख्याओं से दे सकता है, तो ऐसे चेक करना सही नहीं रहेगा। क्या चेक करना सही है? तो अंतिम तीन अंक, ये है आठ की विभाज्यता का नियम, को अगर हम आठ से विभाजित करें और ये विभाजित हो जाए तो पूरी संख्या विभाजित हो जाएगी। तो विभाजित करके देखते हैं कि आठ सत्ते छप्पन, सात बार में ये तो कट गया, सात बार में छप्पन कट गया, बचा कितना दो। अब P का मान रखना है, क्या रखें, तो चार रखेंगे तो आठ तिया चौबीस कट जाएगा और शेषफल हो जाएगा जीरो। इसका सीधा सा मतलब हो गया कि P का मान चार रखने पर काम हो जाएगा। तो ये इतने में ही हल हो जाता है, इतना करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो इसके लिए एक इंफॉर्मेशन की जरूरत पड़ी है। कौन सी इंफॉर्मेशन? कि आठ की विभाज्यता का नियम यह कहता है कि अंतिम तीन अंक को आठ से विभाजित करके देखिए, अगर अंतिम तीन अंक विभाजित हो जाए तो पूरी संख्या आठ से विभाजित मानी जाएगी।
तो ये सात से देगा, बारह से देगा, ग्यारह से देगा, छः से देगा, पाँच से देगा, तो ऐसे हम नहीं करेंगे ना। अगर हम लोग विभाज्यता नियम सीख लेते हैं तो हमारा काम आसान हो जाएगा। और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन लेकर आया हूँ इस वीडियो में, ये सिर्फ डेमो नहीं, ये पूरा क्लास है, ठीक है। तो आइए हम लोग विभाज्यता सीखने चलते हैं। हेडिंग दीजिएगा, विभाज्यता के नियम, डिविजिबिलिटी रूल फॉर वन। क्या एक की विभाज्यता के नियम की जरूरत है? तो बिल्कुल नहीं, एक की विभाज्यता के नियम की जरूरत नहीं है। क्या दिया है कि प्रत्येक पूर्णांक एक से विभाज्य है, इसलिए किसी नियम की आवश्यकता नहीं है। अब पाँच को काटो एक से कट जाएगा, पंद्रह को काटो एक से कट जाएगा, तीन सौ पैंतालीस को काटो एक से कट जाएगा, तो एक की विभाज्यता के नियम की जरूरत नहीं है। अब हम चलते हैं दो की विभाज्यता के लिए नियम क्या है। अंतिम अंक सम संख्या, अर्थात जीरो दो चार छः आठ कुछ भी हो, या फिर इसको दूसरे लैंग्वेज में ये भी कह सकते हैं कि अंतिम अंक दो से विभाजित होना चाहिए, अंतिम का एक अंक, ठीक है, तो वो संख्या दो से ही विभाजित होगी। तो चेक करो इस एग्जांपल में अंतिम का ये दो से विभाजित है, हाँ है, तो पूरी संख्या भी दो से विभाजित हो जाएगी। बस इतना ही है दो की विभाज्यता का नियम। ये विभाजित है तो नहीं है तो पूरी संख्या नहीं होगी। आइए आते हैं चार का नियम क्या कहता है। चार से विभाजित, फटाफट अंदाज में देखेंगे इसको क्योंकि आगे हमें बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं। दी गई संख्या में अंतिम दो अंकों से बनी संख्या चार से विभाज्य होनी चाहिए। अंतिम दो अंकों से बनी संख्या को चेक करेंगे अब चार से, ठीक है, तो चार सत्ते अट्ठाईस कट गया, यानी पूरी संख्या विभाजित होगी। ये है कि नहीं, तो चार से काटो तो चार दिया चालीस, दो बच जाएगा शेषफल, यानी एक नहीं विभाजित है, यानी ये पूरी संख्या विभाजित नहीं होगी। हमने दो और चार देखा, आगे देखिए आठ का नियम क्या होना चाहिए। दी गई संख्या में अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या आठ से विभाजित होनी चाहिए। तो ये आठ से विभाजित कैसे होगी, तो चेक करते हैं। अंतिम तीन संख्या है, आठ से विभाजित है क्या? आठ सत्ते छप्पन, आठ एक आठ, हाँ है। ये आठ नौवा बहत्तर बचा दो बाईस नहीं है, और ये आठ से, हाँ बिल्कुल आठ से एक सौ चौवालीस कटता है बस। तो देखिए यहाँ से मैं एक नियम बताता हूँ जो कि आगे और भी काम करेगा कि दो का पावर एक क्या होता है, दो, यानी अंतिम पावर क्या कह रहा है, किसको इंडिकेट कर रहा है, अंतिम एक अंक, अंतिम एक अंक दो से विभाजित होना चाहिए, आठ से दो से विभाजित होना चाहिए, ठीक है। ये पावर कह रहा है अंतिम एक अंक, दो का पावर दो क्या होता है, चार, यानी अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक चार से विभाजित होना चाहिए। दो का पावर तीन क्या कहता है, आठ, यानी अंतिम तीन अंक आठ से विभाजित होनी चाहिए, तो पूरी संख्या आठ से विभाजित मानी जाएगी। तो दो का पावर एक दो तीन, पावर से हम आइडिया लगा लेंगे, हमें रूट रूल रटना नहीं पड़ेगा। इसलिए मैंने पहले आपको दो चार और छः पढ़ाया, तीन छः दो चार और आठ पढ़ाया, तीन पाँच छः सब गायब किया है। तो ऐसे सीक्वेंस में पढ़ेंगे कि सारी चीज़ें याद हो हमें याद करने के लिए।
एक्स्ट्रा एफर्ट ना करना पड़े। आइए तीन का नियम सीखते हैं। क्या कह रहा है? दी गई संख्या में अंकों का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। संख्या ये है, संख्या के अंक को का योग तीन से विभाजित होना चाहिए। अच्छा ये समझते हैं ना कि ये क्या है, एक दो तीन चार, ये सब क्या है? ये सब एक अंक है। और अगर मैं कहूं कि एक से नौ तक की संख्या लिखिए तो वो एक अंकों की संख्या होगी। लेकिन दस दो अंकों की संख्या जिसमें एक और जीरो एक एक अंक है, ग्यारह दो अंकों की संख्या जिसमें दो अंक एक दो बार प्रयुक्त हुआ है। तो अंक और संख्या में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। मैं बेसिकली ये बता रहा हूं कि अंकों का योग यानी तीन जोड़ सात दस आठ अठारह और नौ सत्ताईस, ये तीन से विभाजित है क्या? हाँ है, तो पूरी संख्या तीन से विभाजित हो जाएगी। ये तीन से विभाजित है क्या? सात तीन दस और एक ग्यारह, सॉरी अंतिम तीन नहीं चेक करना है, पूरी संख्या सभी संख्याओं का योग चेक करना है। तो सभी संख्याओं का योग चेक करते हैं, तीन और छः नौ, नौ और सात सोलह और तीन उन्नीस और एक बीस, ये बीस तीन से विभाजित है तो नहीं, तो पूरी संख्या तीन से विभाजित नहीं होगी। अब नौ का नियम क्या है? नौ का भी सेम नियम है कि तीन के समान, यानी अंकों का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। चेक करते हैं, चार और पाँच नौ और छः पंद्रह, पंद्रह सात बाईस और आठ तीस और छः छत्तीस, ये छत्तीस नौ से विभाजित है, हाँ है, तो पूरी संख्या विभाजित हो जाएगी। ये सात और आठ, आठ और सात पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस और पाँच उनतीस और छः पैंतीस, ये नौ से विभाजित है क्या? नहीं, तो पूरी संख्या विभाजित नहीं होगी। इसका आप लोग बताइए वीडियो स्टॉप करके। छः और आठ चौदह और चार अट्ठारह और एक उन्नीस, उन्नीस और आठ सत्ताईस, ये नौ से विभाजित है क्या? हाँ है, तो पूरी संख्या विभाजित हो जाएगी। ठीक है, सीख लिया आपने, तीन और नौ का एक जैसा है। आगे देखते हैं क्या है छह का नियम। छह का नियम बड़ा ही शानदार है कि छह का नियम कैसे आएगा। तो छह का फैक्टर देख लीजिए क्या होता है, तीन और दो। तो जो संख्या तीन से और दो से दोनों से विभाजित हो, तो दो से विभाजितता का नियम क्या कहता है कि ये चार, पहला अंक दो से विभाजित है, हाँ है। तीन का क्या कहता है, दोनों सबको जोड़ लेंगे, सात और पाँच बारह, बारह और आठ बीस और नौ उनतीस और चार तैंतीस, हाँ जी तैंतीस तीन से विभाजित है तो पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। जैसे ये पाँच और छः ग्यारह और दो तेरह और तीन सोलह, सोलह तीन से तो विभाजित नहीं है, तो ये छः से ही विभाजित, ये छः से विभाजित है, ये छः से विभाजित नहीं होगी। पहली चीज। और इसको चेक करने से पहले हम क्या करते हैं कि ऐसे ही देख लेते हैं कि ये तो तीन है, ये तो दो से ही विभाजित नहीं है, तो पहले दो से चेक करना ज़्यादा आसान रहेगा कि दो से चेक कर लेते हैं कि अगर ये विभाजित नहीं है तो तीन से चेक करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। जैसे इसको देखो, दो से चेक किया विभाजित है, अब जोड़ेंगे एक और दो तीन और एक चार और तीन सात और पाँच बारह और छः अठारह, अठारह किससे विभाजित है तो तीन से विभाजित है, यानी ये छह से ही विभाजित होगी। एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे तीन, चार, सात, आठ, नौ, दो, चार, दो, तीन, एक, ये छः से विभाजित है क्या? तो छः का फैक्टर दो और तीन, तो पहले दो से चेक करो, ये दो से विभाजित नहीं है तो छः से विभाजित नहीं होगी, काम खत्म। ठीक है, तो हमने छह भी पढ़ लिया। अब छह के जैसे और कौन कौन से नियम बनेंगे, तो अब आगे आपसे पूछेगा कि बारह से कौन सी संख्याएं कटेंगी, या फिर तिरसठ से कौन सी संख्याएं कटेगी, निन्यानवे से कौन सी संख्याएं कटेंगी। तो इसी तरह से रूल चलेगा कि दो तिया छः या फिर चार तिया बारह, चार से और तीन से जो कटे वो बारह से भी कटेगी, और ये नौ सात तिरसठ, जो नौ से और सात से कटे वो तिरसठ से भी कटेगी, निन्यानवे ग्यारह नौ निन्यानवे, जो ग्यारह और नौ दोनों से कटे वो कटेगी, क्योंकि ग्यारह तक का नियम बताने वाला हूँ। आइए आगे सीखते हैं। पांच का नियम बताने की जरूरत नहीं, <clears throat> अंतिम अंक शून्य या पांच होना चाहिए, तो ये शून्य है तो ये विभाजित है, ये पांच है तो विभाजित है, ये शून्य पांच नहीं है तो विभाजित नहीं है। पच्चीस का नियम वही दो चार और आठ वाला, पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, कि पच्चीस के लिए विभाज्यता का नियम क्या है, अंतिम दो अंक शून्य होना चाहिए या फिर पच्चीस का पहाड़ा होना चाहिए, कि पच्चीस पचास पचहत्तर ये हो तब विभाजित हो जाएगा। तो अंतिम दो अंक शून्य है, पच्चीस से पक्का होगा। अंतिम दो अंक पच्चीस का टेबल नहीं है तो ये नहीं होगा। अंतिम दो अंक पच्चीस का टेबल इन पचहत्तर है तो होगा, सिंपल। यहां देखिए एक सौ पच्चीस का नियम क्या कहता है, तो अंतिम तीन अंक एक सौ पच्चीस से विभाजित होने चाहिए, तो एक सौ पच्चीस से विभाजित है तो पूरी संख्या एक सौ पच्चीस से विभाजित हो जाएगी। यहां पर ये एक सौ पच्चीस से विभाजित नहीं है, यहां पर भी एक सौ पच्चीस से विभाजित नहीं है, ठीक है, क्योंकि एक सौ पच्चीस तो ना दो सौ पचास होता है, दो सौ पच्चीस है, ये छह सौ पैंतालीस नहीं करता। तो बस ऐसे ही चेक कर लेंगे। ये दो के जैसे, ये जैसे पांच के पावर एक, तो अंतिम एक अंक, ठीक है, अंतिम एक अंक चेक करेंगे। पांच का पावर एक पांच होता है, पांच का पावर दो पच्चीस होता है, तो पच्चीस के लिए अंतिम दो अंक, पांच का पावर तीन एक सौ पच्चीस होता है, तो इसके लिए तीन अंक, बस। तो इससे थोड़ा सा मैं हिंट कर दे रहा हूं ताकि याद करना आसान रहे। दस का नियम क्या होता है, तो अंतिम अंक जीरो होना चाहिए, ठीक है, अंतिम अंक जीरो है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, अंतिम अंक पांच होने से दस से विभाजित नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं, सौ का नियम क्या है, तो अंतिम दो अंक होंगे जीरो, तो ये सौ से विभाजित होगा, और अंतिम अंक सिर्फ जीरो है तो ये विभाजित नहीं होगा, ठीक। तो छोटी छोटी भी बातें मैं बता रहा हूँ, कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं, सात का नियम क्या कहता है, तो सात का नियम तो इतना थोड़ा सा लेंथी हो जाता है, तो इसलिए डायरेक्ट मैं सलाह देता हूँ कि आप डिवाइड करके देख लो, बट क्लास में है तो सिखा रहा हूँ कि नियम कहता है कि अंतिम संख्या का दुगना शेष बचे हुए संख्या में से घटाइए, यानी एक सौ उनचास में से एक का दुगना क्या होता है, दो घटा दिए, कितना आ गया, सात चार एक। अब सात अंतिम संख्या जो भी बची है उसका दुगना घटा दो, कितना आ गया, जीरो। जब जीरो आ गया इसका मतलब ये सात से विभाजित है, या फिर सात आता या फिर चौदह आता या फिर इक्कीस आता, यानी सात का टेबल आएगा तो पूरी संख्या सात से विभाजित मानी जाएगी, लेकिन सात का टेबल नहीं आएगा तो सात से विभाजित नहीं मानी जाएगी। ठीक है, आइए और आगे चलते हैं। एक और एग्जाम्पल है, ये है कि नहीं, तो देखो इसको आठ दूना सोलह, सेवेंटी नाइन से सोलह को घटा दीजिए तो ये छः में से नौ, नौ में से छः गया तीन और सात में से एक गया छः, तिरसठ, फिर तीन का डबल छः इसमें से घट जाएगा, जो है उसको छोड़ देना है जीरो, तो ये भी सात से विभाजित हो जाएगी। ठीक है, बस सिंपल सा है। आगे बढ़ते, हाँ एक और एग्जांपल करा देता हूँ। पाँच चार तीन दो, क्या करेंगे, तो दो का डबल चार इसमें से घटाओ, तेरह में से चार गया नौ, ये तीन ये पाँच, फिर नौ का डबल अठारह इसमें से घटाओ, तेरह में से आठ गया पाँच और ये चार में से एक गया तीन, अब तो पैंतीस आ गया, फिर से पाँच का डबल घटाओगे तो कुछ और आ जाएगा, तो नहीं, अब पैंतीस को ही चेक कर लो सात से कटेगा क्या, तो सात पाँच पैंतीस कटता है। ठीक है, तो सात पाँच पैंतीस कटता है, मतलब ये पूरी संख्या सात से विभाजित होगी। अब इतना करने से क्या था कि हम डायरेक्ट सात से चेक कर लेते, सात सते उनचास बचा पाँच, फिर सात सते उनचास और ये उन तिरपन चार बयालीस, सत छः बयालीस कट गया, मतलब विभाजित है। बस यही है सात का नियम। अब दोनों तरीके से जा सकते हो। ग्यारह का नियम सबसे महत्वपूर्ण, सबसे इंपॉर्टेंट नियम है ग्यारह का नियम। क्या कहता है ग्यारह का नियम? देखिए इसमें क्या करना है कि ये जो सम स्थान और विषम स्थान लिखा हुआ है, एक बार पढ़ लीजिए, इसको इग्नोर कीजिए, आपको समझ में आता है तो ठीक, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन जो मैं बताता हूं उसको सीखिए। ग्यारह का नियम क्या कहता है कि एक आंतर, एकांतर अंकों का योग, यानी पहले से स्टार्ट करो और एक एक छोड़कर जो संख्या है उसका योग कर लो। सात चार ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, ठीक है। अब जो बचा है उसको जोड़ लो, क्या क्या बचा है, छह बचा है और आठ बचा है और दो बचा है। थोड़ा सा ध्यान से करना होता है कि यहाँ पर छः आठ और दो, इसको भी जोड़ लेते हैं, ये भी एक अंतर हो गया, आठ छः चौदह दो सोलह। तो हम क्या करेंगे, सोलह माइनस सोलह बराबर जीरो। जीरो क्या कहता है कि या तो जीरो अंतर, किनका अंतर, तो इन दोनों का अंतर है, जीरो या तो ग्यारह है, तो जीरो आ गया, मतलब ये संख्या ग्यारह से विभाजित होगी।
वीडियो स्टॉप कीजिए और बाकी क्वेश्चन का आंसर जल्दी जल्दी फाइंड कीजिए। यहाँ पर क्या करेंगे, एक तीन चार, चार और सात ग्यारह, आठ छः और आठ चौदह, चौदह और आठ बाईस, चौदह और आठ बाईस, बाईस में से ग्यारह घटाइए क्या आया, ग्यारह है, तो ये संख्या भी विभाजित है। यहाँ पर देखिए एक और तीन, चार और सात ग्यारह, आठ और छः चौदह, चौदह में से ग्यारह घटा तीन, ये ना ही ग्यारह का टेबल है और ना ही जीरो है, तो ये विभाजित नहीं होगा। यहाँ पर चार और छः दस, दस तीन तेरह, तेरह और एक चौदह, पाँच और सात बारह, बारह और दो चौदह, तो ये हो गया जीरो, मतलब ये विभाजित होगी। तो ये रहे नियम, ये सारे विभाज्यता का नियम मैंने बता दिया। आइए अब प्रश्न स्टार्ट करते हैं। इतना ही बेसिक नियम के तहत हम सारे प्रश्नों को हल करेंगे। चलिए पहला प्रश्न, यदि संख्या छः आठ सात एक्स उनतीस नौ से विभाजित है तो टू एक्स का मान क्या होगा? तो ये नौ से विभाजित है, प्रश्न पहले ही बोल दिया, यानी हमें x रखना है कि क्या रखें कि नौ से विभाजित हो जाए। तो नियम क्या सीखा कि सबको जोड़ने पर वो संख्या नौ से विभाजित होनी चाहिए। तो छः और आठ, देखो ये इसको दे देगा ना तो सात या इक्कीस हो गया, इक्कीस नौ तीस और दो बत्तीस, ये बत्तीस प्लस एक्स और इसको नौ से चेक करना है, ठीक। तो क्या होगा, क्या मान रखे, तो नौ चौके छत्तीस होता है और बत्तीस है, तो क्यों ना हम x की जगह चार रख दें, तो बत्तीस और चार छत्तीस बटा नौ तो पूरी तरह से विभाजित है ना नौ से, तो हो गया। अब कुछ रखने से नहीं होगा, तो x का मान चार आ गया, तो टू एक्स का मान क्या होगा, दो गुना चार बराबर आठ। बड़े आराम से आंसर ले लेंगे जब हमें नियम पता है, ठीक है। आइए और आगे चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन, यदि दी गई संख्या वही है ग्यारह से विभाजित, तो x का सबसे छोटा मान कितना होगा? मतलब x के और भी मान लग रहा है कि यहाँ संभव है, पहले आप फाइंड कर लो फिर यहाँ से देख लेना। क्या है, ग्यारह के लिए क्या नियम बताया कि भाई अल्टरनेट संख्याएं लीजिए और इनका अंतर चेक कीजिए, और ये बोल दिया कि विभाज्य है, ऑलरेडी ये संख्या विभाज्य है ग्यारह से। ले देखते, नौ और पांच चौदह, चौदह और आठ, चौदह और आठ बाईस, और ये two plus x plus five यानी five plus two seven plus x, ये है सेवन प्लस एक्स। दोनों का अंतर क्या होना चाहिए, या तो जीरो या तो ग्यारह या तो बाईस, ऐसे ही चलते रहना चाहिए। तो हम x की जगह पर क्या रखें कि जीरो हो जाए, और एक क्या है, एक अंक की संख्या होगी, एक ही अंक उसको मिलेगा, यानी जीरो से लेकर नौ तक कुछ रखेंगे, उससे ज्यादा नहीं रखेंगे। तो अगर हम यहाँ पर जीरो रखेंगे तो काम नहीं होगा, बाईस नहीं बनेगा, बाईस तो बनेगा नहीं किसी भी हालत में, यानी अंतर हमें ग्यारह के थ्रू जाना चाहिए, बाईस जीरो तो नहीं बनेगा, बाईस होगा तब तो जीरो बनेगा। तो इसको हम क्यों ना ग्यारह बनाए, तो सात में कितना जोड़े कि ग्यारह हो जाए, तो बाईस माइनस सात, ये तो प्रश्न में है, और x की जगह पर चार रख के देखे, सात चार ग्यारह, तो बाईस में से ग्यारह गया, ग्यारह आ गया, तब तो ये संख्या नौ से विभाजित होगी। यानी फिर x का मान क्या मिला हमें, चार, तो x का मान चार हम आंसर कह लेंगे बड़े आराम से। अब टू एक्स थ्री एक्स कुछ भी रहता तो हम कर लेते हैं। तो ऐसे ही छोट सोचेंगे कि ये सबसे छोटा मान होगा, अब बड़ा मान भी कुछ नहीं हो सकता, यही एक मान होगा। ठीक, आओ आगे बढ़ते हैं। X का वो छोटा मान ज्ञात करें ताकि इतना बारह से विभाजित हो जाए। बारह का नियम तो पढ़ाया नहीं, लेकिन क्या बोला कि जो तीन और चार दोनों से विभाजित हो वो बारह से ही विभाजित होगी। तो देखते हैं ये तीन चार का नियम क्या कहता है, अंतिम दो अंक चार से हो तो दो अंक कट गया, चार छक्के चौबीस, तो चार तो पास। अब तीन क्या कहता है, पांच और एक छह, छह और सात तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह चार बाईस प्लस एक्स। अब ये तीन से कैसे होगा, तो तीन अट्ठे चौबीस कटता है बाईस से ऊपर, ठीक है, सबसे छोटा मान चाहिए, तो x के लिए दो रख दे, क्या क्या करेंगे, पुट x बराबर दो। तो x के लिए जैसे ही दो रखेंगे तो ये 22 प्लस दो कितना हो गया, 24, और 24 तीन से तो कट जाता है। यानी अगर हम x का मान दो रख दें तो पूरी तरह से 12 से विभाजित हो जाएगा। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा, x बराबर टू। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा सोचते रहना है, क्वेश्चन आते रहेगा। मैं एकदम बेसिक प्रैक्टिस करा रहा हूँ और यही से एग्जाम में क्वेश्चन आता है। अभी अभी ये वाला बताया, अंतिम संख्या को तीन से डिवाइड करके देख लीजिए, आज के क्लास का पहला ही क्वेश्चन यही है। चलो ये देखिए क्या है, छह अंकों की संख्या five three seven x y five एक सौ पच्चीस से विभाज्य है, तो ऐसी कितनी छह अंकों की संख्या है। ओके, अब यहाँ से ऑप्शन से स्टार्ट हो गए। अब तक के प्रश्न में मैंने ऑप्शंस नहीं दिए थे, मैं बेसिक कॉन्सेप्ट सिखा रहा था। तो ये छह अंकों की संख्या है क्या, तो ये संख्या है पाँच तीन सात एक्स वाई और फाइव। ठीक है, 125 से ये विभाज्य है, ऑलरेडी बोल दिया, यानी रिमाइंडर जीरो है। ऐसी कितनी संख्याएं होंगी, यानी एक्स वाई के बहुत सारे मान हो सकते हैं। तो ऐसी संख्याओं के लिए हम क्या करें, आइए कि 125 का नियम क्या कहता है कि अंतिम तीन अंक विभाजित हो और अंतिम तीन अंक में एक पांच दे दिया, मतलब जितनी भी संख्याएं होंगी उस सबका इकाई अंक तो पांच ही होगा ना।
ठीक है, एक्स वाई का मान बदलता रहेगा। तो सबसे छोटा मान क्या हो सकता है जो 125 से विभाजित हो? तो वो 125 से विभाजित का मतलब, किसी भी संख्या से विभाजित का मतलब उस संख्या का पहाड़ा है कि 125 का पहाड़ा क्या होता है, 125 एकम 125, 125 दूना 250, 125 तिया 375, 125 चौके 500, 125 पंजे 625, 125 छक्के 750, 125 सत्ते ये 875 और 125 अट्ठे ये हो गया 901 हजार। लेकिन अब तो ये चार संख्याएं मिल गई, यानी इससे आगे तो जाना ही नहीं है, यही तक रहना है। और कौन कौन सा नंबर लेंगे वहां, तो जिसके स्थान पर जीरो है वो नहीं लेंगे, यानी 125 एक्स वाई का मान क्या क्या हो सकता है, मैं वो रख रहा हूं कि एक्स और वाई की जगह पर क्या क्या रख सकते हैं हम। तो यहाँ एक, यहाँ दो, तो ये हो जाएगा 125, ठीक है, क्योंकि पांच तो रखना ही रखना है, पांच से तो हम बच ही नहीं सकते। फिर 375 यानी यहाँ तीन और यहाँ पाँच, ऑलरेडी यहाँ 375, यहाँ तीन और यहाँ सात, ऑलरेडी यहाँ पाँच है। उसके बाद 625, तो यहाँ छः और यहाँ दो, उधर तो ऑलरेडी पाँच है, हाँ इधर ज़्यादा पाँच लिखा गया था, 375 ऑलरेडी ये पाँच था, 625 ऑलरेडी पाँच है, और क्या है 875। तो ऐसी कितनी संख्याएं हुई, एक दो तीन चार, ठीक है। तो ये चार संख्याएं संभव है। यहां से भी देख सकते हैं, पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या, कुछ छूट तो नहीं रहा ना, चौथी संख्या छूटने का सवाल ही नहीं है क्योंकि मैंने एक से स्टार्ट किया है। ओके, एक बार फिर से देख लो, 125 एकम 125 दूना रहेगा नहीं, मतलब जो इवन नंबर है वो तो बिल्कुल नहीं रहेगा, ऑड ही रहेगा। और एक तीन पाँच सात और नौ, यही पांच ऑड आता है, तो 125 को 9 बार करेंगे तो ज़्यादा चला जाएगा। तो सिंपल सी बात है कि चार उत्तर होगा, ऐसी चार संख्याएं होंगी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या 9 और 11 दोनों से विभाज्य है?
ऑप्शन हमारे पास है नौ और ग्यारह दोनों से। नौ और ग्यारह से कौन सी संख्या विभाज्य होगी? अभी के प्रश्न का उल्टा कि ग्यारह नौ निन्यानवे, जो निन्यानवे से विभाज्य होगी वो नौ और ग्यारह से भी विभाज्य होगी। तो आप चाहो तो भाग दे लो सारे ऑप्शन को पकड़ पकड़ के, ठीक है, या फिर नौ और ग्यारह का नियम लगा दो। हाँ, हंसी आती है ना कि ऐसे कैसे भाग दे, कि नौ और ग्यारह का नियम दो दो बार चेक कर लो, काम हो जाएगा। तो किसका चेक करेंगे पहले, नौ का कि ग्यारह का? तो ग्यारह का मुझे आसान लग रहा है क्योंकि अल्टरनेट चेक कर लेंगे कि देखो एक और नौ दस, दस में से आठ गया, एक दो, यानी ये कटेगा नहीं। जब ग्यारह से नहीं कटा तो नौ से चेक ही नहीं करना है। फिर ये एक और जीरो, जीरो और आठ नौ, और ये नौ, यानी ग्यारह से तो ये कट गया, एक, नौ माइनस नौ बराबर जीरो, तो ग्यारह से तो मिल गया। जब ग्यारह से मिल गया तब इसको चेक करेंगे नौ से। तो नौ का नियम क्या कहता है कि एक जीरो एक एक नौ और एक दस और आठ अठारह, अठारह नौ से भी होता है। मतलब ये ऐसी संख्या है जो ग्यारह से विभाजित है और नौ से विभाजित है, मतलब निन्यानवे से भी विभाजित होगी, बाकी कोई नहीं होगी। ऑप्शन से हमें यही एक हेल्प मिल जाता है। बाकी चेक कर लो, एक और एक दो और आठ, दस में से जीरो जाएगा, ग्यारह से नहीं होगा। एक और जीरो और सात, और सात, अच्छा जीरो सात एक आठ, आठ में से आठ गया जीरो हो गया, ग्यारह से तो हो गया, लेकिन नौ से तो आठ एक नौ और सात सोलह, सोलह नौ से विभाजित नहीं होता, तो ये भी नहीं होगा। चलो एक तरह से रूल भी रिकैप हो गया। आगे बढ़ते हैं, कौन सी संख्या दो पाँच और दस से विभाजित होगी? तो भाई जो दस से विभाजित है इसका मतलब इकाई अंक पर जीरो आएगा, वही दस से विभाजित होगी, तो वो दो से भी होगी और पाँच से भी होगी, ठीक है। अगर हम कोई भी नंबर ले लें कि कौन सी संख्या दस बीस चार दस बीस पचास से विभाजित होगी, ठीक है, दस बीस, तो पचास से जो संख्या विभाजित हो गई, पचास पचास दूनी सौ, पचास तिया डेढ़ सौ, लेकिन सबसे छोटी संख्या लेंगे वो बीस से विभाजित तो नहीं होगी, लेकिन सौ तो बीस से विभाजित हो जाएगा ना। तो ऐसा कि टेबल, चलो ये थोड़ा सा एग्जाम्पल ऑड है, अगर मैं दस पच्चीस पचास और सौ लूँ तो जो संख्या सौ से विभाजित होगी वो ऑटोमेटिक इन तीनों से विभाजित होगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि दो का भी टेबल है दस, पाँच का भी टेबल है दस, तो दस से जो विभाजित होगी वो सबसे विभाजित होगी, और दस से एकमात्र संख्या ये विभाजित होगी, मतलब वो संख्या तीनों से विभाजित हो जाएगी। तो बस थोड़ा थोड़ा नॉलेज, थोड़ा थोड़ा कॉन्सेप्ट काम आता है। एक्स का मान क्या होना चाहिए ताकि अंक सात अंकों की संख्या निन्यानवे से विभाजित हो जाए? तो निन्यानवे के लिए क्या करेंगे, ग्यारह और नौ को चेक करेंगे। आपकी मर्जी, पहले ग्यारह को चेक करो या पहले नौ को चेक करो, ठीक है ना।
X का मान। अब तो हमें ऑप्शन नहीं है तो हम जिससे चाहे उससे कर ले। आठ चार बारह, पहले नौ से चेक कर लेते हैं। बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, चौबीस और पाँच उनतीस, उनतीस और तीन बत्तीस प्लस एक्स बटा नौ। ठीक है, तो यहाँ x का मान क्या क्या हो सकता है जो नौ से विभाजित हो जाए, तो नौ चौके छत्तीस यही आएगा, एक ही अंक की संख्या है। तो अगर x की जगह पे हम चार रख दें तो हमारे पास छत्तीस मिल सकता है। X की जगह चार रख दें तो बत्तीस और जोड़ चार छत्तीस कट जाएगा। तो एक बार चार को यहाँ रख के चेक करेंगे ग्यारह से कटता है कि नहीं। तो देखिए आठ और तीन ग्यारह और चार पंद्रह और तीन अठारह, और नीचे चार और नौ तेरह और पाँच अठारह, तो अठारह माइनस अठारह बराबर जीरो, यानी ग्यारह से भी हो गया नौ से भी हो गया, यानी पक्का x की जगह पर चार आएगा। ठीक है, चलो और आगे चलते हैं। ये देखिए, यदि सात अंकों की संख्या इतना बहत्तर से विभाजित है तो x plus Y का न्यूनतम मान क्या होगा। सात अंकों की संख्या ये बहत्तर, एक्स वाई अलग अलग है, तो x plus Y यानी x भी चाहिए और y भी चाहिए। कैसे निकालेंगे आइए सीखते हैं। बहत्तर से विभाजित है मतलब नौ गुना आठ बहत्तर होता है, नौ से भी विभाजित है और आठ से भी विभाजित है। तो हम इसको क्या कर सकते हैं, तो इसको हम कर सकते हैं पहले आठ को चेक कर लेंगे पहले नौ को, तो नौ के लिए दोनों का मान चाहिए, लेकिन आठ के लिए तो एक ही मान चाहिए ना, तो ये हमारी चालाकी होगी कि कैसे चेक करें। तो अंतिम तीन अंक आठ से विभाजित होना चाहिए, तो क्या क्या यहाँ रख सकते हैं, तो देखते हैं कि आठ पंजे चालीस, अगर जीरो होगा तो चालीस कटेगा लेकिन चार नहीं कटेगा, यानी जीरो फेल। अब एक रखते हैं तो आठ पंजे चालीस चौदह नहीं कटेगा, दो रखते हैं तो आठ पंजे चालीस और आठ तिया चौबीस, दो पास हो गया, जीरो और एक फेल हो गए। ठीक है, ऐसे हमें चेक करना है। फिर क्या करेंगे, तीन रख के देखते हैं ये तीन चलता है कि नहीं, तो ये आठ पंजे चालीस चौंतीस नहीं कटेगा, चार आठ पंजे चालीस चौवालीस, फिर चौवालीस नहीं कटेगा, फिर पाँच आठ पंजे चालीस और चौवन, आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन भी नहीं कटेगा। ठीक है, लेकिन अब आगे हम कब तक चेक करते रहे, क्योंकि यहाँ न्यूनतम मान बोला है तो x का भी मान न्यूनतम होना चाहिए और y का भी मान न्यूनतम होना चाहिए। यानी अब जो भी मिलेगा दो से तो बड़ा ही मिलेगा ना, तो हम बड़ा क्यों लें, आगे हम चेक ही नहीं करेंगे जब दो मिल गया तो। तो हम y बराबर दो कंसिडर करके चल रहे हैं। फिर हमारे पास क्या है, पाँच छः एक्स तीन चार वाई चार, इसको हमें नौ से चेक करना है। कैसे करेंगे, तो y की जगह पर तो हमने दो रख लिया, तो चार दो छः और चार दस तीन तेरह, तेरह और छः उन्नीस और पाँच चौबीस जोड़ x बटा नौ। अब नौ तिया सत्ताईस होता है, मतलब x बराबर तीन रख लेंगे तो काम हो जाएगा।
तो x plus Y क्या हो गया, तीन प्लस दो बराबर पाँच। बातें समझ में आ रही हैं कि हम कैसे कैसे दो दो डेटा भी गायब रहेगा तो कैसे फाइंड कर लेंगे। बस रूल्स, यदि नौ अंकों की एक संख्या इतना बेहतर विभाजित हो तो ये आपको करना चाहिए। वीडियो को स्टॉप कीजिए और इसका आंसर कीजिए, मैं भी बताता हूँ। बहत्तर से विभाजित के लिए क्या चाहिए, नौ आठ बहत्तर, नौ और आठ। सबसे पहले आप आठ को चेक करेंगे कि आठ यहाँ से एक अंक मिल जाएगा तो दूसरा भी मिल जाएगा, तो एक अंक फाइंड करना आसान होता है। तो इसको आठ से आठ नौ बहत्तर बचा क्या छः, यानी आठ आठ चौंसठ, तो चार देंगे तो कट जाएगा, y का वैल्यू मिल गया हमें चार। ठीक है, अब नौ से भाग देंगे तो तीन आठ नौ एक्स छः तीन सात आठ चार, इसको नौ से चेक करना है तो चार और आठ बारह, बारह और सात उन्नीस और तीन बाईस, बाईस और छः अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ सैंतीस, सैंतीस और आठ पैंतालीस, पैंतालीस और तीन अड़तालीस, ये अड़तालीस प्लस एक्स बटा नौ। अब चेक करेंगे कि अड़तालीस से ऊपर कौन सी संख्या है, तो क्या होगा कि नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ छक्के चौवन, तो हम कितना जोड़े कि चौवन हो जाए, तो x का वैल्यू हमें छः रख दे तो काम हो जाएगा, अड़तालीस और छः चौवन होता है और चौवन नौ से कटेगा, यानी x बराबर क्या आ गया छः। अब यहाँ पर हम वैल्यू रख लेंगे अंडर रूट छः गुना छः प्लस चौहत्तर, यानी छत्तीस प्लस चौहत्तर कितना होगा, छः चार दस की जीरो, छः चार दस की जीरो हासिल एक, सात तीन दस और एक एक ग्यारह, एक सौ दस, अंडर रूट एक सौ दस। चलिए आगे देखते हैं। यदि छह अंकों की संख्या इतना तथा इतना क्रमशः ग्यारह और बहत्तर से विभाज्य है तो पाँच एक्स माइनस टू वाई का मान क्या होगा, यानी इसमें से हमें x और y दोनों चाहिए, कैसे मिलेगा, तो ये है ग्यारह से विभाजित और ये है बहत्तर से, बहत्तर मतलब नौ आठ बहत्तर, तो इसको हमें नौ से और आठ से दोनों से चेक करना होगा, इसको और इसको सिर्फ ग्यारह से, तब x मिलेगा। तो x को पहले फाइंड कर लेते हैं, इधर से चार और छः दस, दस और तीन तेरह, उसके बाद तो कुछ है नहीं, और यहाँ से दो और पाँच सात और जोड़ x माइनस सात जोड़ x, ठीक है, इसको हम घटाएंगे तो क्या होना चाहिए, तो हमारे आना चाहिए या तो ज़ीरो या तो ग्यारह या तो बाईस या तो ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। तो हम क्या करें, क्या करें कि ये ज़ीरो दे दे, तो सात और पाँच बारह, सात और छः तेरह, अगर हम x का मान छः रख देते हैं तो ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, तो काम बन गया कि x बराबर छः। अब इसको चेक करते हैं, नौ और आठ, आठ से चेक करेंगे तो काम हो जाएगा, है ना। तो आठ से चेक करके देखते हैं कि क्या मिलेगा। आठ नौ बहत्तर, अगर दो रखते हैं तो बहत्तर गया, ये बच गया तो दो नहीं रख सकते। ज़ीरो रखते हैं तो ज़ीरो भी एक बार रख के चेक कर लेना होता है कि आठ आठ चौंसठ, चौंसठ रख लिया, देखो यहाँ पर है ज़ीरो, चौंसठ और छः सत्तर, फिर आठ आठ चौंसठ, ज़ीरो पर भी बात बनता है, यानी y बराबर ज़ीरो पर डिविजिबिलिटी मिल जाती है। लेकिन हमें वहाँ पे तो ज़ीरो हो जाएगा, और भी पॉसिबिलिटीज़ देख लेते हैं, या फिर एक बार नौ से भी चेक कर लेते हैं कि चार और सात ग्यारह, ग्यारह और अच्छा ये ज़ीरो मिल गया ना, चार और सात ग्यारह और पाँच सोलह, सोलह और दो अठारह और एक उन्नीस, उन्नीस तो नौ से नहीं कटेगा, नहीं कटेगा ना, यानी बहत्तर से नहीं होगा तो y बराबर ज़ीरो कैंसिल। अब y बराबर दूसरा वैल्यू एक से होगा नहीं, क्योंकि इकहत्तर हो जाएगा और बहत्तर चाहिए, दो से भी नहीं होगा, तीन तिहत्तर तो बहत्तर और एक चौहत्तर नहीं होगा, चार रखेंगे तो बहत्तर और चौबीस आठ चौबीस हो जाएगा। Y बराबर अगर चार रखा तब भी काम हो जाएगा। तो y बराबर चार रख के चेक करते हैं कि नौ से विभाजित होगा कि नहीं, तो चार चार आठ और सात ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, सोलह और दो अठारह और एक उन्नीस, चार चार आठ, आठ और सात चौदह, सॉरी आठ और सात पंद्रह, पाँच बीस और तीन तेईस, नहीं कटा, एकदम नहीं कटेगा। Y बराबर चार रखने से भी मामला नहीं जमेगा। फिर y बराबर क्या रखें, तो पाँच रखते हैं, बहत्तर और ये हो गया चौवन, नहीं कटेगा। छः रखते हैं, बहत्तर चौवालीस नहीं कटेगा। सात रखते हैं, बहत्तर और पाँच चौवन नहीं कटेगा। आठ रखते हैं तो बहत्तर कट जाएगा, आठ से भी काम हो जाएगा। आठ रख के चेक करते हैं, आठ और चार और आठ बारह, बारह सात उन्नीस, उन्नीस एक बीस और सात सत्ताईस, तो सत्ताईस तो नौ से कट जाता है, यानी आठ हमारा फिक्स हो गया। तो five x minus two y, x के लिए छः फिक्स किए थे, पाँच गुना छः माइनस दो गुना आठ, पाँच छः छः पंजे तीस और आठ दूना सोलह, तीस में से सोलह गया चौदह हमारा उत्तर होगा। ठीक है, ये बातें समझ में आ रही हैं, मैं कैसे कैसे रूल्स इंप्लीमेंट कर रहा हूँ, एक बार आपको साथ साथ करते रहना चाहिए। और आगे चलते हैं, अब इसका क्या आंसर होगा। देखो तीन सात और ग्यारह तीनों से विभाजित होना चाहिए, कोई आपस में इसमें किसी दूसरे को नहीं काटता। तो इस केस के लिए एक ही तरीका है, तीनों का मल्टीप्लाई कराना। ग्यारह सत्तर सतहत्तर और सतहत्तर तिया सात तिया इक्कीस दो सौ इकतीस। अब हम दो सौ इकतीस से भाग लगाएंगे पाँच तीन पाँच ए बी को, ठीक है, जो वैल्यू मिले तो दो बार में लेके जाते हैं तो दो सौ बासठ बचा क्या, तीन, तेरह में से छः गया सात, दो सौ बासठ नहीं चार सौ बासठ, ये गया जीरो, चार सौ बासठ। अब ए और बी का मान रखने की बारी आ गई। तो ऐसा जब भी केस हो जब लास्ट में दो डिजिट दे दे और इधर कोई भी क्लू ना दे, आठ देता तो लास्ट के तीन डिजिट हम कटा कर देखते, चार का देता तो कुछ वैल्यू सोचता, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप इसको नौ नौ यानी मैक्सिमम नंबर रख लो दोनों के लिए, जो आएगा आगे देख लेंगे क्या आने वाला है। तो यहाँ से हम इसके लिए नाइन पिक कर रहे हैं, नाइन दिए इसको तो ये तीन बार में जाएगा, तो ये हो गया तीन, तीन तिया नौ, तीन दूना छः, ये आ गया छः और तेरह में से नौ गया पाँच, नहीं नौ चार तेरह, तेरह में से नौ गया चार और ये ज़ीरो। ऊपर से लेते हैं नौ, नौ रखेंगे तो बात बनेगी क्या, तो दो बार में ही ले जाना होगा और दो चार सौ बासठ आएगा, चार सौ उनहत्तर आना है यहाँ, तो नौ लेंगे तो बात नहीं बनेगी, आठ लेंगे तो भी बात नहीं बनेगी। कितना आना चाहिए यहाँ, यहाँ आना चाहिए, हम दो बार ही लेकर जा सकते हैं, चार सौ है तो यहाँ पर दो आएगा तो बात बन जाएगी, तो दो तो आया नहीं, हम क्या करेंगे बी के लिए, तो हम एक तो नौ रख लिए थे, दूसरा नौ से ज़्यादा हम रख नहीं सकते, इसलिए बार बार चेक कर लेंगे या फिर डायरेक्ट सॉल्व भी कर लेते। रुक जाओ, दो से कटाया और ये दो सौ बा चार सौ बासठ, अब ये आ गया सात और ये ख़त्म, तो शेष पर सात बचा। मतलब जितना भी यहाँ आपने नौ लिया है सात शेषफल बच गया, अगर सात ज़्यादा ले लिया इसका मतलब है तो सात घटा लेंगे, तो ए का वैल्यू हो गया नौ और बी का वैल्यू हो गया नौ माइनस सात बराबर दो। या फिर आप घटा घटा के यहाँ रख सकते थे डायरेक्ट दो, चार सौ बासठ, चार सौ बासठ कट जाता तो सीधे इसको दो रखते तो बात बन जाती। तो खैर मैंने आपको मेथड ही बता दिया। पूछा क्या है, A square plus B square plus A B, तो यहाँ पर रख लो नौ स्क्वायर माइनस दो स्क्वायर प्लस नौ गुना दो, नौ नौ इक्यासी माइनस चार प्लस अट्ठारह, ठीक है। तो ये हो गया आठ और एक नौ, आठ एक नौ, निन्यानवे माइनस चार कितना होता है, पंचानवे हमारा उत्तर होगा। ठीक है, आइए और आगे बढ़ते हैं। सेम क्वेश्चन है, इसको आपको करना चाहिए, स्टॉप कीजिए और खुद से सॉल्व कीजिए। ये दो तीन पाँच एक्स वाई, इसको किससे सॉल्व करना है, सात या इक्कीस और ग्यारह, तीन सात ग्यारह सेम नंबर है ना, तीन सात ग्यारह, तो हम इसको दो सौ इकतीस से फिर से ये एक बार में जाएगा, दो सौ इकतीस ये बच गया चार, ऊपर क्या रख लें नौ नौ, तो नौ तो आ जाएगा, यहाँ ज़ीरो लेगा फिर नौ आ जाएगा। अब दो सौ इकतीस कितनी बार में जाएगा, तो दो बार में ले जाकर देखते हैं क्या होगा, दो सौ बासठ। मामला तो नहीं बना, लेकिन देखते हैं कहाँ तक बनता है। ये आ गया सात, ये आ गया तीन, ठीक है। यानी एक्स वाई की वैल्यू, एक्स वाई हमारा क्या था, निन्यानवे, इसमें से हम तीन और सात को घटा देंगे, यानी ये आ गया दो और ये आ गया छः। एक्स और वाई की वैल्यू अगर हम x बराबर छः रखें और y बराबर दो रखें तो ये तीनों से विभाजित हो जाएगा, ठीक है। सात और ग्यारह से करके एक बार देख लेते हैं ना, x की जगह छः और यहाँ पर y की जगह दो रख के अल्टरनेट देखो, दो और पाँच सात और दो नौ, तीन और छः नौ, नौ में से नौ गया जीरो, गया ना ग्यारह से। फिर तीन का क्या था कि दो और तीन पाँच, पाँच दस छः सोलह, सोलह और दो अट्ठारह, अठारह भी तीन से गया। सात का क्या था, सात से डिवाइड ही करके देख लेते हैं कि सात दूना सात इक्कीस बचा दो और ये पच्चीस, इक्कीस बचा चार, छत्तीस, फिर सात पंजे पैंतीस बचा एक बार सात से कटना चाहिए, सात या इक्कीस बचा दो, ठीक है, और ये पच्चीस, फिर सात या इक्कीस बचा चार, चार छियालीस, सात छक बयालीस, चार सात कट गया सात से, तीनों से तीनों कट गया। ये सबसे ईजीएस्ट मेथड होता है इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का। Three x plus four y हमें चाहिए, एक्स की जगह छः रखेंगे और वाई की जगह दो रखेंगे, छः तिया अट्ठारह माइनस आठ बराबर दस उत्तर। तो ये तो बहाना था एक्स वाई निकालने का, ठीक है। एक बढ़िया मज़ेदार क्वेश्चन था ये, कि डिविजिबिलिटी से कभी क्वेश्चन आया तो छूटे ही ना। चलो पहला नियम के अकॉर्डिंग जो था वो तो खत्म हो गया। अब ये कुछ अलग तरीके का क्वेश्चन है जो विभाज्यता से पूछ सकता है। क्या करेंगे इसको, तो ऐसे प्रश्न में देखो इसका पावर इक्यासी बिरासी तिरासी है, तो सात का पावर इक्यासी सबसे छोटा कॉमन आ जाता है, ये बचेगा एक, और ये सात का पावर इक्यासी कॉमन आया था तो सात का पावर एक रहेगा, और ये सात का पावर इक्यासी आया था तो दो रह जाएगा। अब सात का पावर इक्यासी तो कॉमन है, ये क्या है, तो ये है एक जोड़ सात जोड़ सात सते उनचास, तो सात का पावर इक्यासी गुना सात सते उनचास और सात अट्ठे छप्पन और एक संतावन, ये आ गया संतावन। संतावन का फ्रैक्शन ले लेंगे, यानी तीन उन्नीस तिया संतावन, ठीक है। तो ये संख्या किससे किससे विभाजित होगी, तीन से, तीन से, सात से और उन्नीस से विभाजित हो जाएगी। तो जो ऑप्शन रहेगा तो ये तीन से भी होगी, सात से भी होगी और उन्नीस से भी होगी, ये तय है।
और आगे बढ़ते हैं। इस प्रश्न का उत्तर आप कर दीजिए, ऑप्शन भी है इस बार। ये किससे विभाज्य है? तो दो का घात पच्चीस तो कॉमन हो जाएगा, मतलब दो से तो विभाजित होगी ही होगी। अब दो का घात पच्चीस कॉमन हो गया तो एक बचा और जोड़, अब क्या बचा? तो दो का घात पच्चीस हुआ है, छब्बीस है तो दो का घात एक बचा है, फिर दो का घात दो बचा है, तो ये हो गया एक जोड़ दो जोड़ चार, चार दो छः और एक सात गुना दो का पावर पच्चीस, यानी दो से तो होगी ही, ये सात से भी होगी, यानी उत्तर क्या हो जाएगा? सात। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में सीधे सीधे आ जाते हैं और हम ऐसे आंसर कर लेंगे। आइए यहाँ से थोड़ा सा और बदला कि इसका मान ज्ञात कीजिए, मतलब डिवाइड ही तो करना है। तो अगर ये हमारे पास 231, 231 और 231 है, यानी एक तीन संख्या को रिपीट करके बनी है, तो हम काट लेते हैं एक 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 एक, तो क्या हम 111 आंसर कर दें? अगर आप ऐसी भूल कर रहे हो 111 आंसर करने की, तो ये आंसर सरासर गलत माना जाएगा। क्यों? क्योंकि भाग ऐसे नहीं दिया जाता। आपको मैं सिखा दूं कि 231 को भाग दोगे 231, 231 और 231 से, तो 231 एकम 231 ये खत्म हो गया। फिर दो एक ही संख्या लेना का हक है आपका, बाकी यहाँ तीन संख्या चाहिए तब तो कटेगा ना 231 से, तो इस तीन को लेने के लिए जीरो देना पड़ेगा, फिर इस एक के लिए जीरो देने का पड़ेगा। अब इकतीस आया, फिर 231 एकम 231 गया, फिर सेम चीज दो लेने का हक है लेकिन इकतीस के लिए दो बार जीरो और फिर एक बार में 231 कट गया। तो आंसर क्या हो गया? एक जीरो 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 एक। जैसे यहां से तो काट दिया था आपने, ये लेने का हक था इस दोनों के लिए दो बार जीरो, फिर ये लेने का हक है इस दोनों के लिए दो बार जीरो, ऐसे करोगे तब आंसर आता है। तो ये एक बढ़िया है कि जब भी रिपीट करके आए, तीन अंक का संख्या को रिपीट करके तीन अंक से भाग दे रहा है, उसी अंक से भाग दे रहा है, तो बीच में दो दो जीरो आएगा। चार अंक की संख्या रहेगी तो बीच में तीन तीन जीरो आएगा, दो अंक की संख्या रही तो बीच में एक एक जीरो आएगा। जैसा कि अगला प्रश्न देखिए, बताइए आप लोग वीडियो स्टॉप करके क्या करोगे। तो संतानवे संतानवे से बनी है, संतानवे से काट दिया एक आ गया, लेकिन फिर इस संतानवे को काटने के लिए नौ लेने का हक है, सात के लिए जीरो, फिर एक बार में फिर जीरो एक, फिर जीरो एक, ये आपका आंसर है। ठीक है, तो ऐसी गलती ना करें, यहाँ से गलतियां होती है। इसका आंसर कीजिए, ऑप्शन हमारे पास है कि तिहत्तर तिहत्तर को कौन संख्या विभाजित कर सकती है। तो लड़का दिमाग लगाएगा कि कम से कम तिहत्तर तो करेगा ही ना, एक और एक सर ग्यारह, तो पहला ही ऑप्शन रहेगा जो कि गलत है। क्या होगा, तिहत्तर तो गया एक बार में, सात लेने का हक है, तीन के लिए जीरो देना पड़ेगा, यानी एक सौ एक इसका उत्तर हो जाएगा। और आगे चलते हैं, फटाफट करते हैं।
दो अंकों की संख्या की पुनरावृत्ति से एक चार अंकीय संख्या बनती है, जैसे 25 25 अथवा 32 32 आदि। इस प्रकार की कोई संख्या हमेशा पूर्णतः किससे विभाजित होगी? लो, कि अगर दो संख्या अंकों की संख्या को रिपीट करके कोई संख्या बनती है तो किससे विभाजित होगी? तो उसी संख्या से विभाजित होगी, यानी 25 25 से। लेकिन ये कोई भी संख्या हो सकती है ना, ये एक्स वाई एक्स वाई हो सकती है, ये पी क्यू पी क्यू हो सकती है, और उसके लिए नंबर बोल दिया है, तो ये किससे विभाजित होगी? तो देखो हमने 25 25 को पहले लेकर चेक कर रहे हैं कि 25 से तो विभाजित होगी, मतलब 1 0 1 आएगा, इसका मतलब है कि 101 से विभाजित होगी, होगी ना। इसको दूसरा तरीका क्या है कि हमको इसको 25 गुना क्या लिख सकते हैं, 25, 25 गुना 101 भी लिख सकते हैं। अगर इसको हम फैक्टर करें तो ये देखो 2500 जोड़ 25 लिख सकते हैं ना, 2500 जोड़ 25, दोनों में 25 है, 25 कॉमन करेंगे तो ये 100 आ जाएगा और ये 1 आ जाएगा, तो ये 25 गुना 101 हो जाएगा। इसी को तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ इस मेथड से, ठीक है। यानी कि दो अंकों की संख्या अगर रिपीट हो रही है तो अब देखो कुछ भी कर लो, 32 32 कर लो, ठीक है ना, 32 32 है तो इसको मैं 3200 जोड़ 32 लिख सकता हूँ। 32 कॉमन करूंगा तो 100 जोड़ 1 क्या हो जाएगा, 32 गुना 101। कोई भी संख्या ले लो, ये 101 तो रहेगा अगर दो अंकों की संख्या है तो। बस काम बन गया कि 101 का फैक्टर ढूंढेंगे कि 101 किस किस संख्याओं से कटता है। तो देखो 101 को मैं अगर 7 से डिवाइड करूं तो 7 एकम 7 और बचा क्या 10, 7 3 10 1, 7 से नहीं गया, ठीक है। फिर अगर मैं 101 को किससे डिवाइड करूं, 11 से भी नहीं जाएगा, 13 से अगर मैं डिवाइड करूं तो 13, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह अठे चौहत्तर से, यानी सात ग्यारह तेरह किसी से नहीं गया, सात से भी नहीं गया, ग्यारह से तो जाएगा ही नहीं, तेरह से भी चेक कर लिया, तेरह से भी नहीं जाएगा। फिर क्या है, सबसे छोटी तीन अंकीय अभाज्य संख्या से कटेगा क्या, तो हाँ तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है, 101 ही होती है। यानी कोई भी संख्या, ऐसी संख्या हो या ऐसी संख्या हो, वो 101 से तो ज़रूर विभाजित होगी। और ये जानना होगा कि 101 एक अभाज्य संख्या है, क्योंकि आपको दिखा दिया किसी से नहीं कटेगा। आप अभाज्य संख्या वाला क्लास करना, वहाँ से और अच्छे से समझ में आ जाएगा कि अभाज्य संख्या क्या है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। ये सात ग्यारह और तेरह भी जादुई आंकड़ा है, तुरंत समझाता हूँ कि ये क्या है। आइए देखते हैं हमारे पास कौन सा प्रश्न है। ये X Y X Y X Y प्रकार की छह अंकीय संख्याओं को हमेशा कौन विभाजित करेगा? अब ये छह, वहां पर चार अंकीय संख्या थी, यहाँ पर छह अंकीय संख्या है। जैसे मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ बारह बारह बारह, ऐसे ही आप भी लिख लेना। बारह से कटाओ एक एक एक, लेकिन दो है तो जीरो जीरो आएगा, यानी एक जीरो एक जीरो एक, एक जीरो एक जीरो एक। ये अगर छह अंकों की संख्या है तो बाकी कुछ भी रहे, कुछ भी रहे। देखो सैंतीस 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 को तो सैंतीस विभाजित करेगा ना, तो ये एक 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 जीरो जीरो, क्योंकि दो अंकी है तो एक जीरो एक तो कॉमन रहेगा ही, ठीक है। दो बार है एक्स वाई एक्स वाई तो एक जीरो एक, तीन बार है तो एक जीरो एक जीरो एक, चार बार है तो आप समझ रहे हो, लगाते रहना नहीं है और आंसर लेते रहना। आगे बढ़ते हैं। तीन अंकों की संख्या की पुनरावृत्ति से एक छह अंकीय संख्या बनती है, जैसे दो सौ छप्पन दो सौ छप्पन अथवा ये, ठीक है, आदि। इस प्रकार कोई भी संख्या हमेशा किससे विभाजित होगी, तो ये तीन अंकों की संख्या को रिपीट किया गया है, यानी दो सौ छप्पन से भी एक कट जाएगा, एक बार में गया ये एक बार में गया, लेकिन यहाँ से इसको लेना अलाउ है, इसके लिए नहीं, यानी एक हज़ार एक वो जादुई संख्या है, तो एक हज़ार एक तो सब में कॉमन रहेगा, यहाँ एक हज़ार एक है ही नहीं है, तो एक हज़ार एक से तो कटेगा। लेकिन और भी कुछ बातें सीखने की ज़रूरत है कि एक हज़ार एक का फैक्टर क्या है, जरा देखते हैं इसमें से क्या क्या है। तो ग्यारह से कटेगा क्या, ग्यारह नौ निन्यानवे, हाँ कट जाएगा, ग्यारह नौ निन्यानवे बचा एक, फिर एक, फिर एक बार में गया, यानी इक्यानवे। और ये क्या होता है, सात गुना तेरह, यानी एक हज़ार एक का फैक्टर क्या होता है, ग्यारह, सात, ग्यारह और तेरह, सात गुना ग्यारह गुना तेरह एक हज़ार एक होता है। यानी ये जो संख्या है ये ग्यारह से भी कटेगी, सात से भी कटेगी, तेरह से भी कटेगी और एक हज़ार एक से भी कटेगी। यानी अगर आपको X Y Z, X Y Z मिला है तो ये किस किस से कटेगा, ये हमेशा सात से, ग्यारह से, तेरह से और एक हज़ार एक से, और साथ ही साथ एक्स वाई जेड से भी कटेगा, इतने से कटेगा। लेकिन इसमें तो चारों ऑप्शन है, नॉन ऑफ एबव भी ऑप्शन में हो सकता था या फिर ऑल ऑफ एबव भी ऑप्शन में हो सकता था, नहीं, ये बोला सेवन ओनली, यानी सिर्फ और सिर्फ सात से। अगर मैं कहूं कि मैं ये चीज आपको बढ़िया पढ़ा रहा हूं, सबसे बढ़िया पढ़ा रहा हूं, ठीक है, लेकिन मैं कहूं कि मैं इकलौता ही इस चीज को पढ़ा सकता हूं या पढ़ा रहा हूं, ये गलत है, और भी लोग पढ़ा सकते हैं। तो ओनली लग गया इसलिए ये तीनों नहीं होगा, इसमें ओनली नहीं है इसलिए ये होगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? और आगे बढ़ते हैं। दो का पावर आठ माइनस एक किससे विभाज्य है? ये आठ है, यहां पर कुछ नहीं है, ठीक है ना। ये है दो का पावर।
आठ किससे विभाज्य है? माइनस एक। अब क्या करें, ऑप्शन भी नहीं है हमारे पास, ऑप्शन होना चाहिए था यहाँ पर, कोई नहीं। दो का पावर आठ है तो हम कर लेंगे दो का पावर आठ, दो दुना चार दुना आठ दुना सोलह दुना बत्तीस दुना चौंसठ दुना एक सौ अट्ठाईस दुना दो सौ छप्पन। ये दो सौ छप्पन माइनस एक, ठीक है ना, दो सौ छप्पन माइनस एक क्या होता है, दो सौ पचपन। ये दो सौ पचपन से विभाज्य है, ठीक है। या फिर इकाई अंक पर पाँच है तो इसका फैक्टर कर लेते हैं, पाँच से तो जाएगा ही, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच एकम पाँच, ये तीन सत्रह तीन चौंतीस सत्रह तीन इक्यावन, यानी ये किस किस से विभाज्य हो गया, तीन से, पाँच से, सत्रह से, इक्यावन से, दो सौ पचपन से, सबसे विभाजित हो जाएगा। समझ में आ रही है बातें, विभाज्यता। अगला क्वेश्चन, ये किससे विभाजित नहीं हो सकती, तो यहां से हमारा अब एक कॉन्सेप्ट चलेगा। ये तेईस माइनस दो, अगर हम इसको x इसको y कह लें तो x minus Y ऊपर क्या है दस दस, यानी इवन संख्या है, ठीक है। तो अगर मैं x square minus y square कर लूँ, इसको आप एक पल के लिए ना इवन मानिए, मैं आपको एक नियम सिखाता हूँ यहाँ से। तो ये क्या होता है, x plus y into x minus y, यानी ये x plus Y से विभाजित है, x minus Y से, से भी विभाजित है। पावर कुछ भी हो, पावर क्या हो कि ये संख्या, ऐसी कोई भी संख्या किससे विभाजित होगी कि अगर x का पावर इवन हो और y का पावर भी इवन हो तो ये हमेशा x plus Y अपने बेस को जोड़कर और अपने बेस को घटाकर दोनों से विभाजित होगी। यानी दो पाँच दो चार छः आठ दस बारह बीस एक सौ बीस कुछ भी क्यों ना हो, क्योंकि ये दस है, हम इसको तेईस का पावर दो माइनस दो का पावर दो और इसका पावर पाँच कर देंगे, हो गया पाँच दो, तो बेस में आ गया था a square minus b square. या फिर इसका पावर पाँच कर देंगे और ये बाहर निकाल देंगे तब भी, भी आ जाएगा। तो हम इसका डायरेक्ट आंसर कैसे लें, तो तेईस प्लस दो पच्चीस, पच्चीस ऑप्शन में नहीं है, तेईस माइनस दो इक्कीस, इक्कीस भी ऑप्शन में नहीं है, लेकिन इक्कीस सात से कटता है, तीन से भी कटता है। अच्छा, किससे विभाजित नहीं होगी, तो सात से विभाजित होगी, तीन से भी विभाजित होगी, ठीक है। कैसे आया इक्कीस, तेईस माइनस दो, तो ये इक्कीस सात से भी होगी और तीन से भी होगी। फिर तेईस प्लस दो क्या आता है, पच्चीस, ये पच्चीस से भी होगी लेकिन यहाँ है अट्ठारह, तो अट्ठारह से विभाजित होगी कि नहीं, तो तीन छक्के अट्ठारह।
ठीक है, तो ये 25 है तो ये पाँच पच्चीस पच्चीस होता है, यानी पाँच से, यानी ये जो संख्या दी गई है वो तीन से होगी, पाँच से होगी, सात से होगी, इक्कीस से होगी, पच्चीस से होगी, सबसे होगी। तो तीन पाँच सात तो ऑप्शन में है, ये तीनों से होगी, यानी यह बोला नहीं होगी तो किससे नहीं होगी, ग्यारह से नहीं होगी। ये एक सिंपल सा तरीका था। तो ये आप नियम बन गया कि अगर बेस अलग अलग हो, पावर इवन हो, तो ये इससे विभाजित होगी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन के साथ नियम सीखेंगे। एक किससे विभाजित है, ये शायद दिख नहीं रहा आपको, सात का पावर चौरासी माइनस तीन का पावर बयालीस। तो क्या सात तीन दस, सात माइनस तीन चार कर दें? बिल्कुल नहीं, क्योंकि दोनों का पावर इवन है लेकिन समान नहीं है। इसको हम करेंगे सात स्क्वायर का पावर बयालीस दूना चौरासी माइनस तीन का पावर बयालीस। अब पावर भी समान होना चाहिए और इवन होना चाहिए तब लगेगा। अब यह है उनचास माइनस तीन और उनचास प्लस तीन, तो उनचास माइनस तीन क्या होता है, छियालीस, और उनचास प्लस तीन क्या होता है, बावन। तो तेरह चौके बावन और तेईस दूना छियालीस, यानी ये दो चार तेरह तेईस से है, इसमें सिर्फ तेरह है, बाकी कोई नहीं है। बात समझ में आ गई? ओके, ये तो एक टाइप हो गया। आगे बढ़ते हैं, और क्या है हमारे पास विभाज्यता से संबंधित। देखो, एक हजार से न्यूनतम कौन सी संख्या जोड़ी जानी चाहिए, एक हजार में न्यूनतम कौन सी संख्या जोड़ी जानी चाहिए ताकि वो दो सौ सैंतीस से पूर्णतः विभाजित हो। सॉरी, दस हजार है। तो सिंपल इस प्रश्न में क्या करना होता है कि दस हजार को हम तीन सौ सत्ताईस से भाग दे देंगे। भाग दिए तो तीन तिया नौ, तीन बार में कटेगा, सत्ताईस तिया इक्यासी, नौ सौ इक्यासी। ठीक है, दस में से एक गया नौ, और ये नौ में से आठ गया एक, और ये नौ खत्म, ये जीरो, यानी एक सौ नब्बे से इस पर बचा। भाग देकर देख लिया। अब इसमें कौन सी संख्या जोड़ी जाए, दो क्वेश्चन आता है, कौन सी घटाई जाए कौन सी जोड़ी जाए, किससे विभाजित हो। विभाजित होने का मतलब शेषफल जीरो आना चाहिए। तो अगर घटाई जाए रहना तो 190 से घटा लो 1000 में से 190 घटाएंगे तो जीरो आ जाएगा, लेकिन जोड़ने को बोले तो इसका अंतर जोड़ लीजिए। अंतर क्या है, तो सात में से जीरो गया सात, बारह में से नौ गया नौ तीन बारह, और दो में से एक गया एक, एक सौ सैंतीस। एक सौ सैंतीस जोड़ने पर ये पूरी तरह से विभाजित होगी। हमेशा इन दोनों का अंतर, हमेशा। कैसे, तो एक चीज, एक सेम क्वेश्चन है, एक हजार की जगह पे हम लोग सौ रख लेते हैं और इसकी जगह पे हम लोग चौबीस रख लेते हैं कि चौबीस से सौ को भाग देकर देखो, चौबीस चौके छियानवे बचा चार। ठीक है, अब कौन सी संख्या जोड़ें कि विभाजित हो जाए, दोनों का अंतर क्या होगा, बीस। तो सौ में एक सौ बीस जोड़ दो तो ये हो जाता है एक सौ बीस को चौबीस से भाग दो, चौबीस पंचे एक सौ बीस के है ना। तो सबसे बेस्ट मेथड यही है कि जब भी जोड़ने को बोले तो ये जोड़ा जाए, ये जोड़ा जाए, घटाने को बोले तो डायरेक्ट ये घटाया जाए। जैसे ये प्रश्न देखो, एक हज़ार में कम से कम कौन सी जोड़ी की सैंतीस से पूर्णतः विभाजित हो, ये तो आप खुद ही कर लेना, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी संख्या जोड़ी जाए, जोड़ी जाए ही पूछा है, सेम क्वेश्चन है, आप लोग कर लेंगे, दोनों का अंतर हमेशा जोड़ दीजिए, बात बन जाएगी। कुछ प्रैक्टिस भी दे दिया आपको। अब देखो, सौ तक की संख्याओं में कितनी संख्याएं सात द्वारा विभाजित होंगी, ये भी एक छोटा सा लेकिन बहुत ही बढ़िया टाइप है। सौ तक की संख्याएं हैं तो सौ को हम किससे भाग दें, सात से, तो सात से भाग देते हैं, सात एकम सात, बचा क्या तीन, जीरो, सात चौके अट्ठाईस, खत्म। यानी चौदह क्या आया, ये चौदह संख्या ऐसी हैं एक से सौ तक में जो सात से विभाजित होंगी। ठीक है, चौदह सत्ते अंठानवे हो गया काम, तो चौदह हमारा आंसर हो जाएगा। ये एक एक लाइन के बड़े आराम आराम से बनने वाले क्वेश्चन होते हैं। पाँच सौ तक की संख्या में कितनी संख्या छब्बीस से विभाजित होगी, नॉर्मली छब्बीस से पाँच सौ को भाग दे दो, छब्बीस से कम छब्बीस, दस में से छः गया चार, और ये दो चौबीस। अब ये छब्बीस दहा दो सौ साठ, तो नौ बार में, तो नौ छक्के चौवन, हासिल पाँच, नौ दूना अट्ठारह और पाँच तेईस, कमी है ना इससे, बस उन्नीस संख्याएं ऐसी हैं जो छब्बीस द्वारा विभाजित होंगी, जिसके द्वारा विभाजित होंगे मतलब उसका टेबल। और अब ये देख लो, दो सौ तक की संख्या में कितनी संख्या, दो और तीन दोनों द्वारा विभाजित होंगी, तो दो और तीन का मल्टीपल क्या होता है, छः, यानी जो संख्या छः से काट दे तो दो सौ को आप छः से कटा दो, ऐसे भी कर सकते हो, छः तीन अट्ठारह बचा दो छः, यानी तैंतीस संख्या ऐसी हैं दो सौ तक जो दो से भी होगी और तीन से भी होगी। अब देखो प्रश्न, सौ से तीन सौ तक में ऐसी कितनी संख्या है जो ग्यारह से विभाजित होंगी, तो सौ से तीन सौ, तो आप क्या करोगे, दोनों का अंतर ले लो, दो सौ हो गया, इसको ग्यारह से विभाजित कर दो, ग्यारह एकम ग्यारह बचा नौ नब्बे ग्यारह, यानी अट्ठारह संख्याएं ऐसी होंगी जो हो जाएंगी, लेकिन ये हमेशा सही आंसर नहीं करेगा। ठीक है, शॉर्टकट बताने में बड़ा अच्छा लगता है, जब नंबर बड़ा करेगा और डिवीजन डिवाइजर छोटा करेगा यानी भाजक छोटा करेगा तो ये काफ़ी यहाँ पर गलती के चांसेस हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में गलती नहीं होगी, बट मैं कॉन्सेप्ट बताता हूँ कि पहले एक से लेकर सौ तक में चेक कीजिए कितनी ग्यारह से होंगी, फिर एक से लेकर तीन सौ तक में चेक कीजिए कितनी ग्यारह से होंगी, उसके बाद दोनों सौ का अंतर कि एक से तीन सौ तक में हमने सौ ज़्यादा कर दिया तो एक से सौ तक वाला घटा देंगे, तब आंसर आ जाएगा। ये सही तरीका है। सौ बटा ग्यारह नौ निन्यानवे नौ संख्या है जो विभाजित है और ये तीन सौ होता है, इसको ग्यारह से विभाजित करोगे तो ग्यारह दूना बाईस बचा आठ ग्यारह सत्ताईस संख्या है, तो सत्ताईस माइनस नौ बराबर अठारह। ये हमेशा हमेशा सही आंसर करेगा। ओके, आई होप आपको बातें समझ में आ रही होंगी। ये आपके लिए होमवर्क है, आपको खुद से करना है। ये देखो, इस संख्या को किस संख्या से विभाजित किया जा सकता है, कुछ क्वेश्चन होमवर्क कर रहा हूँ आपको। ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले भी पढ़ा दिया है, वो तीन था, यहाँ चार है, आप खुद से करेंगे इसको भी। ये माइनस वाला है, माइनस वाला एक बार बता देता हूँ कि 126, 8 का पावर 126 कॉमन करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ पर 28 है तो 8 का पावर 2 माइनस 8 का पावर 1 माइनस 1, तो 8 का पावर 126 चौंसठ माइनस आठ माइनस एक, तो ये क्या हो जाएगा, चौंसठ में से आठ गया पचपन, छप्पन और माइनस एक पचपन, यानी आठ का पावर 126 गुना पचपन। अब इसको हम क्या करेंगे, ग्यारह गुना पाँच, यानी ये पाँच से कट सकता है, ग्यारह से कट सकता है, आठ से कट सकता है, मतलब इससे तो कटेगा ही, पचपन से कट सकता है, ऐसी संख्याओं से। तो ये हमारा उत्तर हो जाता है। ये देखो, ये और भी बेहतरीन क्वेश्चन है कि दी गई संख्या को पंचानवे से भाग देने पर 45 शेषफल प्राप्त होता है, तो उसी संख्या को 19 से भाग देंगे तो क्या होगा। यानी कोई भी एक संख्या दी गई है, पंचानवे से अगर भाग देंगे तो शेषफल मिलेगा 45, ठीक है। उसी संख्या को जो यहाँ पर संख्या है, इसी संख्या को आप 19 से भाग देंगे तो शेषफल क्या मिलेगा। सबसे ईजीएस्ट फंडा इसका क्या है कि आप डायरेक्ट इस 45 को ड्रॉप कर दो, तो ये अब 19 से भाग दे दो, 19 दूना अड़तीस बचा क्या सात, ये हमेशा सही आंसर रहेगा। ओके, फटाफट आगे बढ़ते हैं कि दी गई संख्या को पैंसठ से भाग देने पर 40 शेषफल बचता है। इस क्वेश्चन का आंसर आप करेंगे, जल्दी से कीजिए, वीडियो को स्टॉप करके। शेषफल बचता है 40, तो उसी संख्या को 23 से भाग देने पर शेषफल क्या बचेगा। अब तो आप सीधे 40 को ड्रॉप करेंगे और 23 दूना छियालीस नहीं कटेगा, 23 से कम 23, ये आ गया आपका 17 आंसर, जो कि गलत हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि ये आंसर गलत कर देगा। अब कैसे गलत करेगा, रुको कॉन्सेप्ट सिखाता हूँ कि ये 19 से ये कब ड्रॉप करेंगे। तो देखो ये पहला भाजक दूसरे भाजक से विभाजित है कि नहीं, उन्नीस पचे पंचानवे पूरी तरह से विभाजित है। जब पूरी तरह से विभाजित है ये वाली, तब हम क्या कर सकते हैं कि भाई डायरेक्ट इसको ड्रॉप करके आंसर निकाल लो, हमेशा सही रहेगा। लेकिन जब ये 19 से विभाजित नहीं है, 23 से पैंसठ विभाजित नहीं होता, तेईस से उनहत्तर हो जाता है, तब आप ड्रॉप ही नहीं कर सकते, ये ड्रॉपिंग होगी ही नहीं। तो इसका आंसर हमेशा आता है कैन not be determined, कभी ज्ञात नहीं कर सकते। और आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर फटाक से दीजिए, जल्दी से वीडियो को स्टॉप कीजिए और आंसर कीजिए। 40 शेष बचता है तो उसी संख्या को किससे, 13 से, यहाँ पर गायब हो गया इसलिए मैंने ले लिया, 13 से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या बचेगा, तो चेक करो तो 13 पंजे पैंसठ कटता है ना, बस 40 को ड्रॉप कर दो। अब तेरह तिया उनतालीस, आपका उत्तर आ जाएगा 1। ये हमेशा ही सही आंसर करेगा, ठीक है। हाँ, इसी प्रश्न का मैं ढूंढ रहा था कहाँ है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 1708 से घटाया जाए तो प्राप्त संख्या 13 से पूर्णतः विभाजित हो। कि 13 से विभाजित करना है और ये है 1708, तो वो कौन सी संख्या है, तो 13 एकम 13, बचा क्या, तो 7 में से 3 गया 4 0, तेरह तिया तेरह तिया उनतालीस, बचा क्या 1, ऊपर से है 8, फिर 13 एकम 13, बचा क्या 5। अब कौन सी संख्या घटाए, तो 1708 से हम डायरेक्ट शेषफल देखो, 5 में से 5 घटा देंगे तो 0 बच जाएगा, मतलब ये 5 1708 से घटाना है, यानी 1703 वो जादुई संख्या है कि आप घटाएंगे तो हमेशा वो भी विभाजित हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसी तमाम चीज़ें हैं, मैंने मैक्सिमम करने की कोशिश की है लेकिन नहीं हो पाता है। एक क्लास में इतने सारा नंबर सिस्टम है, अभी तो मैंने सिर्फ विभाज्यता पढ़ाई है। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बाकी चीज़ों को पढ़ने के लिए, जुड़ने के लिए आप path IAS academy से जुड़िए, फिर हम आपको कॉम्पिटिटिव मैथमेटिक्स की बहुत सारी चीज़ें बताएंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.